प्लिस सब्सक्राइब मैं चैनल और प्रेश दा बेल आइकन तो गेट दा नोटिफिकेशन वाल आपलोड आ नेव वीडियो नमस्का दोस्तों आप सभी को टेक्नो जानी इन फोकम यूट्यूब चैनल पर सो आगाते हैं मैं हूँ अभी तो चलिए शुरू करते हैं आज की टेक निउस सबसे पहला जो निउस है वो जियो के तरफ से जियो का जो प्राइम मेंबर सीब है उसको एक साल तक एक्स्टेंट कर दिया है तो आप डिटेल्स वीडियो अगर देखना चाहते तो उपर आई बटन पर क्लिक करके डिटेल्स वीडियो देख पाएंगे तो अगला जो निउस है वो दुबारा जियो के तरफ से जियो का जो ट्विटर हंडल अरे उन्होंने ऐसा कुछ पिक्चर शेयर किया है जहां पर जियो जूस करके कुछ बैटरी का सिंबल दिया गया है कुछ लोगों का कहना है जियो का जो बैटरी अप्लिकेशन है वो आने वाला है लेकिन मैं आपको कहता हूँ यह बस एप्रिल फूल है आगे ऐसे और भी नीव्स आज दिन भर आपको मिलने वाला है तो ध्यान रखे इस चीज़ का दोस्तो अगला जो अपडेट है वो फिर से जियो के तरफ से जहां बताया जा रहा है जियो ने दुबारा टॉप कर दिया है डाउनलोडिंग स्पीट के मामलों में ट्राई ने बता दिया है जनौरी 2018 में जियो टॉपस्ट डाउनलोडिंग स्पीट दे रहा था जो 21.3 Mbps तक था लेकिन जियो को मैं बताना चाहता तो थोड़ा सा इंप्रॉफ कर दीजिए नेट वरक नहीं मिलता है हमें और इधर उकला काहता है यह सबसे ज्यादा इस्पीट प्रोफाइट करता है पता नहीं यह क्या करता है और जियो क्या करता है लेकिन यह अग्ला अपडेट है वन प्लस इक्स के तरफ से जहां पर कल 2.3 इंच का डिस्प्ले दिया जाएगा और पिछे के तरफ जो कैमेरा है वो होरेजेंटली प्यार रहेगा दोस्तों अगला न्यूज है वावे के तरफ से वावे ने अपना ती नया फोन लॉंच कर दिया चाइना के अंदर वावे एंजॉई 8 वावे एंजॉई 8 प्लस ल फोल्डेवल फोन बहुत जल देखने को मिल सकती है लेकिन इसका प्राइस क्या होगा पता नहीं एक तो नॉच वाला डिस्प्ले का प्राइस एक लग टेन थाउजन अब फोल्डेवल डिस्प्ले का प्राइस तो लग बग दो टॉच कर जाएगा देखते आगे क्या निकल स्नैपड़गन 636 देखने को मिल सकती है 4GB RAM के साथ और इस फोन में आपको ड्यूल रेयर कैमेरा देखने को मिलेगी 12 MP और 8 MP और 5 MP का सेल्फी शूटर भी दिया गया है और इस फोन में आपको 3000 मिलियम्प्यार के भी बैक्री देखने को मिल सकती है दोस्तों अगला जो आप आपडेट है शाूमी और मीडिया टेक के पार्टनर्शिप के ऊपर शाूमी और मीडिया टेक ने दुबार पार्टनर्शिप कर लिया और बताए जा रहा है जो यहां अगे हम लोग वपर आइसा बजेट फोन देखने को मिल सकती है जहां पर द्वाला फीचर्स हो और अप्डेट है WhatsApp के तरफ से WhatsApp ने अपना कुछ नया अपडेट निकल दिया है जहां पर अगर आप चाहते अपना WhatsApp नमबर चेंज करने के लिए तो उसके लिए जो पॉसे से बहुत इजी हो गया अब बस अपना नया नमबर एंटर कीजिए और नमबर चेंज हो जाएगा लेकिन अब यहां पर और एक अपडेट दिया है WhatsApp ने अब बस नया नमबर चेंज करने के बाद अगर आप चाहते आपका जो WhatsApp कंटक्त है उन सभी को एक नोटिफिकेशन भिजने के लिए कि आपने अपना जो नया नमबर है उससे चेंज कर लिया है तो आप भेज पाएंगे तो द झाल